हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल tayari success ke में। दोस्तों, आखिरकार आज आप सभी हिंदी ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए मैं लेकर के आया हूँ 5th semester का DSE पेपर 1 का एक महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों, बहुत सारे मित्र मेरा हिंदी ऑनर्स के कमेंट कर रहे थे कि सर आप हमेशा हिस्ट्री ऑनर्स के विद्यार्थी को ही ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, ज़्यादा मदद करते हैं, हम लोग को कुछ नहीं बताते हैं। तो आप सभी के लिए दोस्तों आज ये मेरा पहला वीडियो है हिंदी ऑनर्स के स्टूडेंट के लिए। पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा कि सर हमें अच्छा लगा है, समझ में आ गया है। और अगर आपको अच्छा नहीं लगे, कहीं पर थोड़ा बहुत त्रुटि लगे तो आप लोग वो भी कमेंट कीजिएगा, सर इस जगह पे आप लोग आप ऐसे कीजिए तो और अच्छा होगा। तो मैं आप सभी का कमेंट का इंतज़ार करूंगा दोस्तों। आज का जो टॉपिक है दोस्तों वो है ईदगाह कहानी से। दोस्तों, ईदगाह कहानी मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई एक प्रमुख और बहुत ही ज़्यादा मन को मोह लेने वाला एक कहानी है दोस्तों, जिसमें जो मेन कैरेक्टर होता है दोस्तों वो है हामिद। हामिद एक लड़का है जो बहुत ही ज़्यादा गरीब है, उनके माता-पिता नहीं है, जो अपने दादी के साथ रहती है। समय है ईद का और ईद के समय दोस्तों जो उनके मोहल्ले के जो लड़के थे वो ईदगाह जा रहे थे। ईदगाह में एक मेला लगा था और मेले में जा रहे थे तो हामिद भी जा रहे थे, ठीक है। उसको लेकर के दोस्तों उस, उस टाइम पर दोस्तों ऐसी घटना घटी जिससे उनका जो हामिद का चरित्र था वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया और सबका मन को मोह लिया, ठीक है। तो दोस्तों पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा दोस्तों, ठीक है। तो क्वेश्चन रहेगा, ईदगाह कहानी में हामिद के चरित्र पर प्रकाश डाले। तो दोस्तों ईदगाह जो कहानी है ये मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई एक हृदय को स्पर्श करने वाली कहानी है, ठीक है। हामिद इस कहानी का केंद्र पात्र है, यानी मेन पात्र है, या आप बोल सकते हैं कि इस कहानी का हीरो है, ठीक है। कहानी एक अनाथ बच्चे हामिद की बाल सुलभ आकांक्षा, कल्पनाओं, आशाओं, जिज्ञासाओं से गुजरती हुई एक ऐसी अंजाम तक पहुंचती है, वह सभी बाल सुलभ बातों को छोड़ करके प्रेम और त्याग का एक ऐसा मिसाल प्रस्तुत करता है। यानी दोस्तों क्या है, जो हामिद है वो एक अनाथ बच्चा है, ठीक है, जो दादी के साथ रहता है, वो अपने बाल रूप में है, यानी बच्चे के रूप में है, और बच्चे के रूप में रहते हुए अपने अंदर के जो आकांक्षा है, कल्पना है और आशाएं हैं, उनको, उनको दबाते हुए ऐसे कार्य करता है कि वो, वो एकदम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो जाते हैं। तो क्या कार्य करते हैं, उनकी क्या विशेषताएं हैं, उनका चरित्र को किस प्रकार से हम लोग देखेंगे, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, ठीक है। कि पाठक के आंखों आंख छलक पड़ी। हामिद के चरित्र की कुछ प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। यानी दोस्तों हामिद के करेक्टर को अगर समझना चाहेंगे तो कुछ कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है, उस पॉइंट के हिसाब से हम लोग समझ पाएंगे। दोस्तों जो पहला पॉइंट है वो निडर व साहसी। दोस्तों हामिद एक बहुत ही ज़्यादा निडर और साहसी प्रवृत्ति के बालक थे, तो उसको कैसे समझेंगे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा थोड़ा। हामिद एक निडर और साहसी बालक है। उसकी दादी अम्मा को चिंता है कि वह ईदगाह अकेले कैसे जाएगा। उसे डर है कि मेले में कहीं भीड़ भीड़ भाड़ में कहीं खो ना जाए। उसे डर है कि उसके पास जूते भी नहीं है, पैर में छाले पड़ जाएंगे। यानी दोस्तों हामिद बहुत ही ज़्यादा छोटा है और ईदगाह के मेले में जाएगा तो कहीं खो ना जाए, उसके पास जूते भी नहीं है तो पैर में अगर छाले पड़ गए तो इस तरह का तरह तरह का चिंता उसके दादी अम्मा कर रही है, ठीक है। लेकिन हामिद अपने दादी को समझाता है कि वह गांव के सभी बच्चों के साथ मेले में चला जाएगा, यानी वो अकेला नहीं जाएगा, कहीं भीड़ भाड़ में खो नहीं जाएगा, वो गांव के लड़के के साथ मेले में जाएगा। वह अपनी दादी को आश्वासन देते हुए कहता है कि अम्मा डरना मत, मैं सबसे पहले आ जाऊंगा। और बताता है उनका दादी को कि दादी डरना मत, मैं सबसे पहले आ जाऊंगा, आप मेरे लिए कोई चिंता मत करना, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हम लोग क्या ध्यान दिए कि हामिद एक निडर और साहसी बालक है, ठीक है। दूसरा है दोस्तों संयमी। संयमी क्या है? हामिद संयमी लड़का है, उसे मेले में अनेक लुभावनी चीज़ दिखाई देती है। तो दोस्तों आप लोग सभी जानते हैं मेले में जब हम लोग जाते हैं तो तरह तरह का चीज़ देखने को मिलता है और सभी को इस तरह से सजा करके रखता है कि हम लोग को लगता है कि ये ले ना वो ले, ठीक है। तो हामिद के पास दोस्तों उसका दादी तीन पैसा दी है, ठीक है, और वो इस पैसे को खर्चा नहीं करना चाहता था। वो पैसे से एक ऐसा चीज़ लेना चाहता था जिससे उसका दादी को बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिले और दादी का ज़रूरत का सामान लेना चाहता था। क्योंकि दोस्तों वो जब उनका दादी रोटी बनाती थी तो रोटी से उसका हाथ जल जाता था, ठीक है। तवा पे जैसे ही हाथ से तवा रोटी पलटती थी तो उसका हाथ जल जाता था दादी का। इसीलिए वो चाहता था कि ये जो तीन पैसा दादी ने दी है इससे मैं एक चिमटा खरीद लूँ ताकि दादी का हाथ ना जले, ठीक है। सुंदर खिलौने और स्वादिष्ट मिठाइयाँ देखकर उनका मन भी उन्हें पाने को करता था, यानी लगता था कि मैं कैसे ये सब मिलेगा, ठीक है। लेकिन वह अद्भुत संयम का परिचय देते हुए वह अपने मन के सभी इच्छाओं को मारकर अपने तीन पैसे बचा कर रखता है। यानी सब कुछ देखते हुए भी, अपने मन की इच्छाओं को मारते हुए भी वो अपना पैसा को बचा करके रखता है ताकि वो अपने दादी के लिए चिमटा खरीद सके, ठीक है। तो वो अपने पैसे से क्या खरीदे दोस्तों? चिमटा खरीदे।
दोस्तों तीसरे पॉइंट में हम लोग देखेंगे जो हामिद था ना, वो एक दृढ़ संकल्पी बालक है। मोहसिन उनका जो दोस्त था, मोहसिन, सामी, नूर, महमूद उसका मजाक उड़ाते हैं। वह चाहते तो उसके मजाक से व्यथित होकर के अपने तीन पैसे को खर्च करके कोई खिलौना या मिठाई खरीद सकता था। यानी दोस्तों क्या है, उनका जो दोस्त, गांव के जो दोस्त थे वो उनके साथ वो मेला देखने गए थे, ठीक है। वो उनका जो दोस्त है वो बार बार उनका मजाक उड़ा रहा, क्या हमीद कुछ नहीं खरीदेगा, बस खाली देखेगा या फिर मिठाई का खाली सेंट लेगा, वैसे ऐसे तरह तरह का बात उसको चिढ़ा रहा था। लेकिन दोस्तों हामिद चाहता तो वो उनका मजाक का जवाब भी दे सकता था, ठीक है, और वो भी कुछ ना कुछ खरीद सकता था तीन पैसा से, लेकिन एकदम वो दृढ़ संकल्प रहा कि वो फिक्स्ड है कि वो चिमटा ही खरीदेंगे। उनके बातों का कोई भी ये नहीं किया, जवाब नहीं दिया, परंतु वह व्यर्थ की चीज़ों पर पैसा खर्च ना करने के लिए संकल्प पर अड़िग था। यानी वो चाहता था कि मैं कोई भी फिजूल का कोई भी सामान नहीं खरीदूंगा ताकि हम मेरा पैसा खर्चा हो, ठीक है। वास्तव में वह कोई उपयोगी वस्तु खरीदना चाहता था। अंत में वह एक लोहार के दुकान से एक लोहे का चिमटा खरीदा ताकि रोटियां सेकते समय उसकी बूढ़ी दादी की उंगली ना जले। इस चिमटे के खरीदने के पश्चात उसे अपूर्व संतुष्टि का अनुभव होता है, ठीक है। तो दोस्तों पूरा पूरी उनका जो दोस्त था उनका मजाक उड़ाने के बाद उन्होंने एक चीज़ लेने को विचार किया और वो चीज़ ऐसा चीज़ था ताकि वो चीज़ ले करके उसका कुछ काम आ सके, ऐसा चीज़ सोचा। तो मैंने जब जैसे बताया कि पहले कुछ देर पहले कि उसने अपने बूढ़ी दादी के लिए क्या किया, एक चिमटा खरीदा दोस्तों, ताकि उसका बूढ़ी दादी का उंगली ना जले, ठीक है। तो इससे दोस्तों इससे हम लोग को क्या सीख मिल रहा है कि वो हामिद जो लड़का है वो बहुत ही ज़्यादा संकल्पी है, यानी अपने बातों पे टिका रहने वाला। नेक्स्ट है दोस्तों तर्कशील। हामिद एक तर्कशील बालक है। जब वो खिलौनों को ना खरीद कर चिमटा खरीदा है तो उसके दोस्त मोहसिन, नूर, महमूद, समी उसका मजाक उड़ाते हैं, परंतु अपनी तर्कों के बल पर वह चिमटा को उनके खिलौने से श्रेष्ठ सिद्ध कर देता है। यानी दोस्तों जब वो कुछ ना खरीद कर चिमटा खरीदता है तो उनके जो दोस्त थे उनका मजाक बनाते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, क्या हमीद क्या खरीद लिया। तो उसने तर्क के आधार पर जो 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 भी सामान खरीदे थे उनका दोस्त, उन सबको फिजूल का बता दिया, बेकार का बता दिया, और ये जो चिमटा खरीदा था उनको ही श्रेष्ठ बताया और सिद्ध कर दिया कि दोस्तों कि ये जो चिमटा ही है ये श्रेष्ठ है। तो अभी हम लोग निष्कर्ष लिखेंगे दोस्तों। निष्कर्ष कैसे लिखते हैं, इस प्रकार हम देखते हैं कि हामिद के चरित्र में अनेक विशेषताएं हैं जो उस उसे इस कहानी के नायक सिद्ध करते हैं। तो हम लोग देखें जैसे क्या क्या देखें दोस्तों, पहले देखें कि वो एक साहसी और निडर है, तीसरा एक संयमी है, तीसरा देखें फिर हम लोग देखें कि वो एक दृढ़ संकल्पी था, उसके बाद चौथा, उसके बाद देखें कि हम लोग एक तर्कशील व्यक्ति थे, ठीक है। उपयुक्त विशेषताओं के अतिरिक्त उसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता उसके दादी दादी के प्रति प्रेम है। इस प्रेम के बल पर वह अपने बाल सुलभ आकांक्षाओं को दबाकर ऐसे महान त्याग का परिचय देता है कि उसके दादी के साथ साथ सभी पाठक द्रवित हो जाता है, यानी उनको ये कर लेते हैं, मन मोह लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा आप लोगों का जो चैप्टर है ईदगाह कहानी में हामिद का चरित्र। तो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट बता, में बताइएगा। अगर आपको सही लगा है तो वो भी बताइए कि सर हमें अच्छा लगा है, समझ में आ गया है, तो मैं ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए भी लेकर आऊँगा। और अगर आपको लगे कि कहीं पर मिस्टेक है तो ये भी बताइएगा, मैं आने वाले वीडियो में उसको सुधारने का पूरा कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।